बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने Pakistan में test series खेलने से इनकार कर दिया है।
Pakistan में बांग्लादेश अब टेस्ट मैचेस नहीं खेलेगा, ये फाइनल डिसीजन आ गया है बांग्लादेश की जानिब से। हाँ, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का जो आज इजलास हुआ उसमें यह फैसला
हम अपने मुल्क में चैंपियन ट्रॉफी करवाना चाहते हैं, इंडिया को लाना चाहते हैं, बट बांग्लादेश भी आने से हिचकिचा रहा है।
रीसेंट पास्ट जिन बांग्लादेशी क्रिकेटर्स से मेरा इंटरेक्शन हुआ, जो ये सीनियर प्लेयर्स हैं, शकीब उल हसन थे या मुशफिकुर रहीम थे, ये इन सीनियर प्लेयर्स को हमेशा एक बहुत शिकायत
हुआ।
ये चीजें होती हैं जब आपका सिस्टम ना हो और पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो जाए। देखिए, चेहरे बदलने, चेयरमैन आना जाना ये लगा रहेगा, चेहरे बदलते रहेंगे, लेकिन अगर आपका सिस्टम पक्का है, तगड़ा है सिस्टम, तो सिस्टम से ऊपर कोई चीज होनी नहीं चाहिए, चाहे कोई भी आए कोई भी जाए, सिस्टम नहीं हिलना चाहिए।
Pakistan क्रिकेट के लिए ये बड़ा झटका इसलिए है कि Pakistan के लिए बहुत बड़ा मसला बन जाएगा कि अब Pakistan ये जो दो टेस्ट मैचेस हैं वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के, ये कब मुनअकिद करेगा, क्योंकि आगे Pakistan के पास वक्त नहीं। मैं तो ये समझता हूं कि क्रिकेट में झगड़ा नहीं करना चाहिए, ना ही कोई कानूनी कोई इस तरह का। ठीक है, ये आपकी नाकामी है, आपके क्रिकेट बोर्ड की नाकामी है कि आप इतनी प्रेसिडेंशियल लेवल security देने के बावजूद आप उनको मुतमईन नहीं कर सके, उनके क्रिकेट बोर्ड को मुतमईन नहीं कर सके।
और बांग्लादेश की टीम जब एशिया कप में Pakistan आई थी ना, तो बांग्लादेश को स्टेट लेवल की जो है वो security जो है दी गई थी, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद बांग्लादेश वालों ने अब डिमांड की है अपनी सरकार से कि हमें जो है Pakistan में security कंसर्न है भाई साहब, और आप जो है हमें इसके लिए जो है एक security कंसल्टेंट जो है वो दें साथ में।
हम स्टार हैं अपनी मुल्क के, तो इसका
Hey guys, welcome back to new video. दोस्तों, जैसे कि आप लोग को पता है कि किस प्रकार से Pakistan में चैंपियन ट्रॉफी को लेकर काफ़ी ज़्यादा तमाशे हो रहे हैं। दोस्तों, Pakistan में चैंपियन ट्रॉफी को लेकर अभी सारी क्रिकेट बोर्ड जो है वो security के लिए कंसर्न है और इसी के साथ अब Pakistan के लिए एक और मुसीबत सामने आ गई है, क्योंकि अब जो है बांग्लादेश ने test series खेलने से पहले ये आशंका जताई है कि Pakistan में security के काफ़ी ज़्यादा कंसर्न है और हमें अच्छे तरीके से security दी जाए तभी हम टेस्ट मैच खेलेंगे, वरना हम टेस्ट मैच नहीं खेलेंगे। जिसके बाद पीसीबी ने अपनी सरकार से ये रिक्वेस्ट की है कि उनको जो है वो security और ज़्यादा टाइट कर दी जाए।
और बांग्लादेश की टीम जब एशिया कप में Pakistan आई थी ना, तो बांग्लादेश को स्टेट लेवल की जो है वो security जो है दी गई थी, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद बांग्लादेश वालों ने अब डिमांड की है अपनी सरकार से कि हमें जो है Pakistan में security कंसर्न है भाई साहब, और आप जो है हमें इसके लिए जो है एक security कंसल्टेंट जो है वो दें साथ में, और जो हमारी security का ख्याल रखे, ठीक है। और Pakistan में जायजा वगैरह भी लिया जाएगा security का, उसके बाद जो है बांग्लादेश की टीम जो है Pakistan का टूर करेगी। अब यानी कि बांग्लादेश वालों ने अच्छे हाथ से बैठे बिठाए जो है Pakistan की security के ऊपर सवालात उठा दिए हैं। वजह कोई सामने नहीं आ रही है, बस ये जो अटैक वगैरह हो रहे हैं इसकी वजह से। और अभी आगे आपको मालूम है कि चैंपियन ट्रॉफी भी होने वाली है Pakistan में, तो क्या बांग्लादेश की टीम ने इशारा दे दिया है कि भाई चैंपियन ट्रॉफी में भी हम जो है वो आपके लिए मसले जो है पैदा करेंगे कि भाई हमें जो है वो security के इश्यूज हैं Pakistan में, हमें जो है security फराहम नहीं की जा रही है, ये वो लटर पटर ऐसी कुछ जो है वो चीजें क्या सामने आएंगी आने वाले टाइम में। बहरहाल फिलहाल के लिए बांग्लादेश ने जो है security कंसल्टेंट की जो है वो डिमांड की है। अब देखना यह है कि क्या उनकी डिमांड जो है ये मानी जाती है या नहीं मानी जाती है, ठीक।
मैं तो ये समझता हूं कि क्रिकेट में झगड़ा नहीं करना चाहिए, ना ही कोई कानूनी कोई इस तरह का।
ठीक है, ये आपकी नाकामी है, आपके क्रिकेट बोर्ड की नाकामी है कि आप इतनी प्रेसिडेंशियल लेवल सिक्योरिटी देने के बावजूद आप उनको मुतमईन नहीं कर सके, उनके क्रिकेट बोर्ड को मुतमईन नहीं कर सके, उनकी क्रिकेट टीम को मुतमईन नहीं कर सके। तो बहरहाल मेरे ख्याल में जो वो आपको ऑफर कर रहे हैं वो क्रिकेट में खेलिए, क्रिकेट खेलिए, Pakistan में क्रिकेट होनी चाहिए। इस पे बस बात ये कर दूं मैं भी कि जी नहीं जी नहीं, हम इनकार करते हैं और हम नहीं खेलेंगे। बात यह है कि वो हमारे करीबी हमसाए हैं और हम उनसे अपना ताल्लुक खत्म तो कर नहीं सकते। क्रिकेट में हमारा उनका गहरा ताल्लुक है, क्रिकेट उनके साथ हमने खेलनी है। तो अब अगर वो आ रहे हैं तो अपनी मेहमान नवाजी से उनको मुतासिर करें ताकि।
बांग्लादेश को एक ये कंसर्न है कि भाई आप लोगों का क्राउड हमारे टुवर्ड्स है स्टूडेंट जेनोसाइड और स्टूडेंट ये वो सारा, मतलब हमारी टीम पे कोई पथराव शथराव नारे शारे ये जो हमारे अंदर चल रहा है तो वो मसला तो नहीं होगा, हम Pakistan आए तो क्राउड हमारे साथ बुरा तो नहीं बिहेव करेगा जो हम अपने मुल्क में कर रहे हैं। एक ये बांग्लादेश का कंसर्न है। दूसरा कंसर्न है जो Pakistan के हालात, यकीन मानो मैं बहुत ऑप्टिमिस्टिक रहता हूँ अपने मुल्क के हालात को लेके, और मेरा एक न्यूट्रल व्यू होता है पूरी दुनिया के हालात को लेके, जो कभी लोगों को बुरा लगता है अच्छा लगता है। मैंने हमेशा इंडिया से लोग मुझे कहते थे कि भाई Pakistan में हालात अच्छे नहीं है, मैं उन्हें कहता था आपके मुल्क में कौन से हालात अच्छे हैं, हमारे मुल्क में फौजी मर रहे हैं तो आपके मुल्क में भी फौजी शहीद हो रहे हैं, आप मणिपुर में देखो हालात ठीक नहीं है, आप इधर उधर देखो हालात ठीक नहीं है जो इक्का दुक्का जगह है। ये अब इतना बड़ा इंडिया है तो मैं इक्का दुक्का जगह तो गिनवा देता हूँ कि भाई आपके हालात ठीक नहीं है, पर जब मैं अपने Pakistan को देखता हूँ ना, इस वीक की मैं आपको बात बताऊँ, tension in Balochistan, tension in KPK, tension in Parachinar, tension in agencies area, मतलब कि ये हर एक जो है ना बुहरान है। उससे पहले कश्मीर में जो हुआ, मतलब वो इलेक्ट्रिसिटी वाले चीज़ों को लेके, खैर मैं नहीं ज़्यादा चीज़ों पे बात करके अपने आप को ट्रबल में डालना चाहता। Pakistan में मेरा स्पोर्ट्स चैनल है, बट मुझे एक कंसर्न, मैं आपको बांग्लादेश वाली सीरीज का बैकग्राउंड बता रहा हूँ। I am not a political expert कि भाई इन सारी चीज़ों का मुझे नॉलेज भी
तो लो जी भाई, एक और बड़ी शर्म आ गई सोशल मीडिया पर। <laughs> भाई बीसीबी ने, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने Pakistan से, स्पेशली Pakistan की सरकार से जो है सिक्योरिटी टाइट करने की मांग की है। जो 21 अगस्त को जो test series है बांग्लादेश वर्सेस Pakistan का Pakistan के अंदर, तो उसमें बीसीबी बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने Pakistan के क्रिकेट बोर्ड से नहीं, Pakistan की सरकार से अपील की है कि भाई हमारे लिए जो है सिक्योरिटी टाइट कर दो और सिक्योरिटी अच्छी होनी चाहिए। <laughs> अब आप बोल रहे हो ये हंसी की बात थोड़ी है यार, इसमें तुम क्यों हंस रहे हो? भाई हंस इस वजह से रहा हूं कि भाई बांग्लादेश में भी जो है पत्थरबाजियां हो रही है, वहां पे भी इतने सारे हजारों की तादाद में जो है स्टूडेंट्स को मारा गया है। और Pakistan की तो बात ही मत करें भाई, वहां पे देखें बलोच सड़कों पे निकल आए हैं लाखों की तादाद में, और 11 अक्टूबर को पश्तूनों का भी कॉल है वहां पर निकलने का सड़कों पर। यानी कि हालत बहुत गंभीर है Pakistan के अंदर। हालत इस टाइम इतनी खराब है कि अगर परिंदा गलती से भी Pakistan की ज़मीन की तरफ घुस भी जाए तो परिंदा भी जो है जब तक वापस Pakistan से न निकल जाए तो डरता है भाई, परिंदा आसमानों में भी डरता है कि कुछ हो ना जाए। ये हालत है Pakistan के जो है देश की इस वक्त। लेकिन वो उनका भाई देखिए, अगर कोई बंदा कभी भी जो है सिक्योरिटी को लेके Pakistan के लिए कोई बात करे ना तो Pakistan सबसे पहले क्या बोलता है, देखो बांग्लादेश भी आ रहा है, देखो बांग्लादेश अभी आ रहा है, देखो बांग्लादेश के साथ हमारी सीरीज हो रही है, देखे। लेकिन वही बांग्लादेश ने पाकिस्तानी सरकार से, यानी कि क्रिकेट बोर्ड से भी नहीं, उसको पता है क्रिकेट बोर्ड क्या करेगी, तीन चार बंदों को वो जो है सड़ा हुआ कारतूस हाथ में पकड़ा के वो बोलेगी कि चल भाई ये रिपीटर हाथ में पकड़ के यहाँ खड़ा हो जाए। नहीं, उन्होंने स्पेशली Pakistan की सरकार से मांग की है कि भाई जो सीरीज अभी हमारा, अ, टेस्ट मैच का, अ, Pakistan के साथ होने वाला है 21 अगस्त को, 21 अगस्त को जो है सीरीज है Pakistan वर्सेस बांग्लादेश का, उस सीरीज को लेकर जो है दोस्तों ये न्यूज आई है कि बीसीबी ने स्पेशली Pakistan की सरकार से मांग की है कि हमारी सिक्योरिटी टाइट कर दे। <laughs> और आप सोच रहे हैं कि भाई अब बांग्लादेश भी जो है Pakistan, अ, जाते हुए वो सिक्योरिटी की बात, देखिए अफगानिस्तान पे तो ये बहुत बात कर रहे हैं, लेकिन बांग्लादेश की ये।
तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने देखा कि किस प्रकार से अब बांग्लादेश भी test series खेलने के लिए Pakistan जाने से मना कर रहा है। जब भी पहले बात होती थी किसी भी चीज़ पर तो Pakistan हमेशा ये कह देता कि था कि देखो किस प्रकार से बांग्लादेश भी मैच खेलने Pakistan आता है और Pakistan पूरे तरीके से सेफ है। लेकिन अब बांग्लादेश के क्रिकेट बोर्ड ने ही Pakistan पर सवाल उठा दिए हैं और उनको ये कहा है कि हमें पूरी तरीके से सिक्योरिटी दी जाए तभी हम ब-, टेस्ट मैच खेलने के लिए ब-, Pakistan जाएंगे। जिसके बाद से Pakistan की टेंशनें और ज़्यादा बढ़ गई हैं और पाकिस्तानी कह रहे हैं कि हमें अपनी सिक्योरिटी को और ज़्यादा टाइट करना चाहिए तभी हमारे क्रिकेट बोर्ड के साथ अन्य क्रिकेट बोर्ड जुड़ पाएंगे, नहीं तो ऐसे करते करते हमारे कहीं क्रिकेट बोर्ड ही डाउन ना पड़ जाए।